गुष्मिल्यारम परहीं मैंसलाएलेकुम जी आप सब केसे हो ठीक हो और आप सब को मेरी तरफ से बहुत बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-दिलोज लोग बारक हो आपको मुबारक हो तकरीबन साथ बज रहे तो अम्दुल्म मैं आज है हैण मतन-ख alma बना रहा हूँ इस अपने प्यारों के साथ एद मनाने का आप्छ एक आमीन अमेन अमिन कुर्बानी को अपनी बारगाइल एक्पोल फर्माएं आमीन सुमामीन। और जिस जिसको जो है ना अल्लापाक ने जो है ना हज नसीब क्या है इस साल तो अल्लापाक सब को जो है ना हज कबूल करें अपने बारगाई लाए में आमीन सुमामीन तो और साथ साथ मुझे भी दूआ में शामिल कीजिएगा बहुती मोसम बहुती अच्छा है कुछ गवार मोसम है अल्हमदुलिल्लापादल चाय वे अडिन ऑख पाधि नहीं हैं हमारे सित्ति बंतो अल्हमदुलaurus माशाहला और यह प्या जो है मैंने जहने हिरुन को प्राउण कर रहा हूं अल्हमदुलिल्लै और इसमें खड़े मसाले मैं शामिल करूँगा यह एक बड़ी लाइची है तुकड़ा और लॉंग है और सौरी काली मिर्च है लॉंग है और बड़ी लाइची है मैं इसमें साबित ही मसाला एड़ करूँगा अब जाएची आती है अलहामदुलिला आप लोग भी अपने घर में ट्राइक कीजिए गाल हम दो आप लेखे जो है तो इसमें जो आप लोगे तो इसमें जो आप अच्छी आएगा अलहामदुलिला तो जी यह नब राओन होने वाला है तक तरिबन इसको ब्राओन करेंगे तरिबन यह नम अब टन है मैंने तक रिबन डेट कि लोगे जो है ना से बी ज्यादा मैंने जो हैने यह मतन लिया है तो बहुत अच्छा है और बोटियां भी बहुत अच्छी और जो हैना मोटी मोटी है अलहामदुलिल्ला मेरा प्याओ जो है यह ब्राओन हो गया है तो अब इसमें जो है ना यह सारा मताने शकामिल करेंगे जो कि बिसम घुअ है पुष्ष्ष्टा आइ साथ इसमें नलसन का पेस्ट और अद्रक का पेस्ट इसमें शामिल करते हैं, दोनों तक्रीबाँ तेस्पून के करीब मैं इसमें शामिल किया है, लसन अद्रक का पेस्ट पानी को जो है ना सोरी सारे जो है ना गोईश को जो है ना थोड़ा सा फ्राइ करते हैं प्याज और लसन में इनका जो है थोड़ा सा कच्छा पन दूर हो जाए तो फिर आप से मिलते हैं अलहम दलीला अब यहां ना मेरा जो हुआना ना मतन कोर्मा वो पक रहा है अलहम दल्ला अब इसमें जैना आप में बनाऊंगा जीरा और यह वाला जहना टुकड़े दालचीनी गे और तेन इलाजी में इसमें शामिल करूंगा मैं आज पकाऊंगा जीरे वाले चावल बहुत ही तेस्ती ब अब लोग देख सकते हो, यहां पर मेरा कोर्मा रहे हो रहा है, और साथ-साथ में जो हारा है तो मैंने इसमें पानी भी एड़ कर दिया दा, आप लोग देख सेकते हो, अब है मैं इसमें पानी शामिल करूँगा तक्रिबन मैंने जो है न, चावल जो है न, वो डेट किलो है दो उनके हिसाब से मैं शामिल करूँगा पानी, जितने आपके चावल है उनके हिसाब से आप लोग जो हना पानी डालीगा इसमें, जीरे वाले चावल बहुत ही टेस्टी बनते हैं, अलहम दलिए आप लोग भी जो है न, इद पे जो है न, ये जीरे वाले चावल बहुत अच्छे बनते हैं, दाल चिनी वाले और इलाइची वाले, ओइल मैंने तक्रिबन हाफ जो हैना मैंने कप लिया था, तो मैंने इसमें शामिल कर दिया, पानी भी शामिल कर दिया, एक रहता है नमक, तो मैं इसमें नमक थोड़ी देर बाहर डालूँगा, चावल के बाज हैना मैं इसमें शामिल करूंगा नमक अब इसको बॉयल आ जाएगा फिर इसमें में चावल एड करूंगा अब कि अबी में मैं शामिल करूंगा यह भी करमे में बहुत अच्छे लगते हैं अलहम दोलिला आप लोग यह अपने घर में ट्राय कीजिए यह बहुत छोग से खाते हैं आप लोग देख सकते हो यहां पर अभी मैं इसमें थोड़े से टमाटर डाल के फिर इसको थोड़े से मसाले डाल के इसको पानी डाल के मैं इसको जो ना शोरबे जैसा बनाऊंगा अलहम्दुलिल्ला बाग इसमें टमाटर रहते हैं तो टमाटर भी इसमें शामिल करूँगा अभी मैं इसमें टमाटर डालूँगा तक रिवल मैंने टमाटर इसमें शामिल किये हैं तीन बड़ी साइज के मैंने इसमें टमाटर शामिल कर दिये हैं अलहमदुलिल्ला अब इसमें मसाला डालके थोड़े से इनको भून लूँगा फिर उनके बाज है ने इसको पानी डालके फिर इसका शोर्बा बना लूँगा अभी थोड़े से मसाले इसमें शामिल करूँगा, शामिल करूँगा कोर्मा मसाला और यह आचारी गोष्ट मसाला है और यह कोर्मा मसाला है, यह भी गोष्ट का मसाला है, तो मैं इसमें शामिल करूँगा, अभी इसमें पानी डाल के तकरिपन लीटर मैंने पानी इसमें डा तो चलिए इनको पानी डाल के एक लीटर में इसमें पानी शामिल करूंगा उनके बाद आलू डाल के इसको जहना दम पे रखे पकाऊंगा